नमो नमः बच्चों, आज आप लोग पिछले कक्षा में आपने संस्कृत गद्य भारती के अंतर्गत दशमा पाठा महामना मदन मोहन मालवीय पाठ का प्रथम द्वितीय गद्यांश का अनुवाद पढ़ा था। आज उसके आगे का अर्थात तीसरा तीसरा, चौथा एवं पांचवा गद्यांश का अनुवाद पढ़ेंगे। आज जो तीसरा गद्यांश का अनुवाद आप पढ़ेंगे उसमें मालवीय जी के कौशल वकालत की परीक्षा पास कर प्रयाग में सफल वकालत करना आदि पर प्रकाश डाला गया है। मालवीय जी ने तो बच्चों उन्होंने उन्होंने वकालत की परीक्षा पास की और फिर प्रयाग में ही उच्च न्यायालय में सफल वकालत की। इस विषय में इस गद्यांश में बतलाया गया है जो आप आज पढ़ेंगे। हिंदुस्तान पत्रस्य संपादनं कुर्वता मालवीय महोदयेन तदानीम् आङ्ग्लशासकैराक्रान्तै आक्रान्ते देशे चाङ्ग्लभाषायाक्रान्ताया आक्रान्तायां शिक्षायां राष्ट्रीयभावस्य हिन्दीभाषायाश्च दृढ़तया प्रचारः कृतः। हिंदुस्तान पत्रस्य संपादनं कुर्वता, हिंदुस्तान पत्र का संपादन करते हुए मालवीय महोदय के द्वारा तदानीम उस समय आंग्ल शासक आक्रांत, आंग्ल शासकों से आक्रांत देश में, देशे देश में चांग्ल भाषाया आक्रांतायाम शिक्षायाम और आंग्ल भाषा से आक्रांत शिक्षा में राष्ट्रीय भाव से राष्ट्रीय भाव का हिंदी भाषायाश्च दृढ़तया प्रचारः कृता, हिंद और हिंदी भाषा का दृढ़ता से प्रचार किया गया।
हिंदुस्तान पत्रस्य संपादनं कुर्वता, हिंदुस्तान पत्र का संपादन करते हुए मालवीय महोदय ने या मालवीय जी ने तदानीम उस समय आंग्ल शासकों से पीड़ित, आक्रांत ही अर्थात पीड़ित, देशे देश में और च आंग्ल भाषाया आक्रांतयाम और अंग्रेजी भाषा से आक्रांत अर्थात पीड़ित शिक्षायाम शिक्षा में राष्ट्रीय भाव का और हिंदी भाषा का दृढ़ता से प्रचार किया गया। हिंदुस्तान पत्रमतिरिच्य इतरे इतरेषाम् अनेक पत्राणाम् अपि संपादनं तेन कृतम्। परं सर्वत्र राष्ट्रसेवा हिंदी भाषा सेवा च तस्य मुख्य लक्ष्ये आस्ताम्। हिंदुस्तान पत्रमतिरिच्यते, हिंदुस्तान पत्र के अतिरिक्त इतरेषाम इतर दूसरे अनेक पत्रों का भी संपादन तेन कृतम, उनके द्वारा किया गया। अर्थात मालवीय जी के द्वारा हिंदुस्तान पत्र के अतिरिक्त अनेक पत्रों का भी संपादन किया गया। परम सर्वत्र राष्ट्रीय सेवा, किंतु सब जगह राष्ट्र सेवा, हिंदी भाषा सेवा चा और हिंदी भाषा की सेवा तस्य मुख्य लक्ष्य आता, उनका मुख्य मुख्य लक्ष्य था। न्यायालयेषु न्याय न्यायालय न्यायालयेषु हिंदी भाषाया, न्यायालय में हिंदी भाषा का प्रयोग निर्णय, हिंदी भाषा के प्रयोग निर्णय में मा मालवीय महोदय से विशिष्टम अवदानं विद्यते। न्यायालयेषु हिंदी भाषाया प्रयोग निर्णये मालवीय महोदयस्य विशिष्टम अवदानं विद्यते। न्यायालय न्यायालयों में हिंदी भाषा का, हिंदी भाषा के प्रयोग निर्णय में, हिंदी भाषा के प्रयोग निर्णय में मालवीय जी का विशिष्ट अवदान है, विशिष्ट योगदान है। पत्राणां संपादन संपादनावसरे प्रकटिता अस्य विचाराः सुस्पष्टाः गंभीरा युक्तियुक्ताश्च भवन्। पत्राणां संपादन अवसरे, पत्रों पत्रों के संपादन के अवसर में प्रकटिता अस्य विचारा, प्रकटित इनके विचार। पत्रों के संपादन के अवसर पर प्रकटित इनके विचार स्पष्ट, गंभीर और युक्ति युक्त होते थे। युक्ति युक्त होते थे, युक्त संगत होते थे। अतः विरोधिनो अपि प्रशंस प्रशंसन्ति प्रशंसन्ति स्म। अतः विरोधिनो अपि प्रशंसन्ति स्म। अतः विरोधी भी प्रशंसा करते थे। आंग्ल शासन शासनस्य आलोचनां कुर्वन् मालवीय महोदयो न भयम् अनुभूतवान् नापि संकोचं कृतवान्। आंग्ल शासनस्य आलोचनां कुर्वन्, अंग्रेजी शासन की आलोचना करते हुए मालवीय महोदयो, मालवीय महोदय न भयम अनुभूत अनुभूतवान, न भय का अनुभव करते थे और न अपि संकोचम कृतवान, न संकोच करते थे। अंग्रेजी शासन की आलोचना करते हुए मालवीय जी न तो भय का अनुभव करते थे और न ही संकोच का अनुभव करते थे। न दैन्यम न पलायनम इति तस्य जीवन सूत्रम आसीत्। न दैन्यम, न तो दीनता, न पलायन, न भागना, उनका जीवन सूत्र था। न दीनता और न पलायन उनका जीवन सूत्र था। न दीनता दिखाइए न भागिए, उनका जीवन सूत्र था। पत्र संपादन कर्मणि तस्य मनो नारमत। पत्र संपादन के कर्म में तस्य मनो, उनका मन नहीं रमा, नहीं लगा। गुरुजनानां परामर्शम अनुसृत्य असौ एलएलबी कक्षायां पठितुम् आरब्धवान्, ससम्मानं च तां परीक्षाम् उदतरत। गुरुजनों के परामर्श का अनुसरण करके, परामर्श पर, परामर्शम अनुसृत्य, परामर्श का अनुसरण करके असौ उन्होंने एलएलबी कक्षा कक्षायाम एलएलबी कक्षा में पढ़ने पढ़ना आरंभ किया और ससम्मानम च, और ससम्मान परीक्षा उत्तीर्ण की, और ससम्मान उसमें परीक्षा उत्तीर्ण की। एलएलबी पदव्या विभूषिता सन प्रयाग प्रयागस्थ उच्च न्यायालये अधिवक्त अधिवक्त वक्त कर्म अधिवक्तृ कर्म कर्तुम प्रारभत। एलएलबी पदव्या, एलएलबी की पदवी को विभूषित करते हुए, सुशोभित करते हुए प्रयाग स्थित उच्च न्यायालय में अधिक वक्त अधिवक्तृ कर्म अर्थात अधिवक्ता का कर्म करने के लिए करना प्रारंभ किया, वकालत करना प्रारंभ किया। स्वल्पैर एव अहोभि न्यायालये न्याय क्षेत्रे च पराम ख्यातिम अवाप। स्वल्पैर अहोभि थोड़े दिनों में थोड़े दिनों में ही न्यायालय में और न्याय क्षेत्र में पराम अत्यधिक ख्याति को प्राप्त किया। मृषावद मृषावादन वाद्रनासौ न स्वीकृतो स्वीकरोति स्म। मसावाद्र मसावाद्र झूठे मुकदमों, मुकदमे असौ उन्होंने न स्वीकृतोस्मि, स्वीकार नहीं किया। झूठे मुकदमे स्वीकार नहीं किए। अतः सत्यम प्रति तस्य दृढ़ो विश्वास, अतः सत्य के प्रति उनका दृढ़ विश्वास था। अधिवक्त कर्म निर, निरतानां कृते अद्यापि आदर्शभूता संतिष्ठे संतिष्ठते। अधिवक्त कर्म निरता निरत निरतानाम वकालत करने वालों के सम्मुख कृते अद्यापि आज भी आदर्श रूप में संतिष्ठते स्थित हैं। बच्चों, अगला चौथा गद्यांश का अनुवाद देखिए। इस गद्यांश में मालवीय जी की देश सेवा तथा उन्हें गांधी जी द्वारा प्रदत्त महामना उपाधि का वर्णन किया गया है। मदन मोहन मालवीयो अध्यापको अभवत्। पत्रकार पत्रकार कर्म चानुष्ठितवान्। परम सा संतुष्टिम शांतिम च नालभत। मदन मोहन मालवीय अध्यापको अभवत, अध्यापक हुए। पत्रकार पत्रकार कर्म च अनुष्ठितवान और उन्होंने पत्रकार कर्म किया, अनुष्ठितवान किया। परम सह संतुष्टिम शांतिम च न लभत, किंतु उनको परम संतुष्टि और शांति नहीं प्राप्त हुई। देशस्य पारतन पारतंत्रेण तस्य मनः भृशम दूयत। देश की परतंत्रता से उनका मन अत्यधिक दुखी था। कथम वह देशः परतंत्र श्रृंखलामुच्छिद्य स्वतंत्रो भविष्यति इति। कैसे, कथम कैसे वह देशा परतंत्र श्रृंखलाम उच्छिद्य, अथवा कैसे देश परतंत्रता की जंजीरों को तोड़कर स्वतंत्र तो भविष्यति, स्वतंत्र होगा, अथवा कैसे देश परतंत्रता की जंजीरों को काट कर स्वतंत्र होगा। चिंता चिंता चिंतिता, इस चिंता से चिंतित रहते थे, अर्थात इस चिंता ने इनको अत्यधिक चिंतित किया। चिंत, चिंतित किया। मालवीय सन मालवीय अखिल भारतीय कांग्रेस दल दल माध्यमेन पृथक रूपेण मातृभूमौ मुक्त कर्मणि संलग्नो जातः। देश परतंत्रता की जंजीरों को काटकर किस प्रकार स्वतंत्र होगा, इसी चिंता से चिंतित रहते हुए मालवीय जी अखिल भारतीय कांग्रेस दल के के माध्यम से पृथक रूपेण, पृथक रूप से, अलग रूप से मातृभूमि की, मातृभूमि के मुक्त कर्म में संलग्न हो जाता, संलग्न हो गए। स्वकारेण स्वविचारेण चासौ कांग्रेस दलस्य त्रिवारं सभापति पदम अलंकृतवान। स्वकारेण अपने कार्य से, स्वविचारेण और अपने विचारों से, असौ इन्होंने कांग्रेस दल के त्रिवारम तीन बार, वो कांग्रेस के तीन बार सभा, उन्होंने कांग्रेस दल कांग्रेस दल का तीन बार सभापति पद को अलंकृत किया। हिमगिरिम इव तस्य उत्तंग मनो दृष्ट्वा महात्मा गांधी तम महामना इत्यवोचत। हिमगिर के समान तस्य उनका ऊंचा मन देखकर, अर्थात तस्य उत्तंग मनो दृष्ट्वा उनके ऊंचे मन को देख करके महात्मा गांधी ने तम मने उनको महामना महामना ऐसी, ऐसा कहा।
हिमगिरम इव, हिमगिर के समान उनके ऊँचे मन को देख करके महात्मा गांधी ने उनको महामना ऐसा संबोधन किया। एक त्रिंशत उत्तरैकोनविंशति शततमे वर्षे आंग्ल शासकैः सह सन्धिवार्तां कर्तुं महा महात्मना गांधिना गांधिना सह अयम् अपि इंग्लैंड देशं जगाम। आंग्ल शासकैः सह एकत्रिंशति उत्तरै एकोनविंशति शततमे एकत्रिंशति एकत्रिंशत् अर्थात इकतीस, उत्तरै एकोनविंशति, उत्तरे एकोनविंशति, एकोनविंशति अर्थात उन्नीस, विंशति माने बीस और एकोनविंशति उन्नीस, उन्नीस सौ शततमे उन्नीस सौ इकतीस वर्ष में आंग्ल शासक ही सह आंग्ल शासकों के साथ संधि वार्ता कर्तुम, संधि वार्ता करने के लिए महात्मना गांधिना महात्मना गांधिना सह महात्मा गांधी के साथ अयम अपि ये भी इंग्लैंड देशम जगाम जगाम इंग्लैंड देश गए। आंग्ल भाषायां व्यक्तान तस्य विचारान संश्रुत्य संश्रुत्य इंग्लैंड वासिना अपि मुग्धा भवन। अंग्रेजी भाषा आंग्ल भाषायां व्यक्तान अंग्रेजी भाषा में व्यक्त किए गए, व्यक्तान व्यक्त किए गए, तस्य विचारान उनके विचारों को सुन करके इंग्लैंड वासी भी मुग्ध हो गए। अगला गद्यांश देखिए बच्चों। इस गद्यांश में मालवीय जी द्वारा बनवाए गए हिंदू विश्वविद्यालय काशी की स्थापना का वर्णन किया गया है। राष्ट्र सेवका राष्ट्र सेवा कर्मणि निरतो अपि महामना मालवीयो अन्येषु अपि रचनात् कर रचनात्मक कर्मसु प्रवृत्त आसीत्। राष्ट्र सेवा कर्मणि निरतो अपि राष्ट्र सेवा में निरत होने पर भी महामना मालवीय अन्येष्वपि महामालवीय महामना मालवीय ने अन्येष्वपि अन्य रचनात्मक कार्यों में प्रवृत्त थे। राष्ट्र सेवा कर्मणि निरतो अपि महामना मालवीयो अन्येष्वपि रचनात्मक कर्मसु प्रवृत्त आसीत्। राष्ट्र सेवा कर्म में निरत होने पर भी महामना मालवीय अन्येष्वपि अन्य रचनात्मक कर्मसु, अन्य रचनात्मक कर्मों में प्रवृत्त थे। प्रयागे जनान धनम याचित्वा मैकडॉनल्ड हिंदू छात्रावासस्य निर्माणमसौ अकारयत। प्रयाग में जनान धनम याचित्वा, लोगों से धन मांग करके मैकडॉनल्ड हिंदू छात्र छात्रावास का निर्माण इन्होंने किया। तस्यैव उद्योगेन प्रयागस्य प्रख्यातस्य मिंटो पार्क इत्यस्यापि निर्माणं जातम्। तस्य, तस्यैव उद्योगेन, उनके उद्योग से प्रयाग का प्रख्यातस्य विख्यात मिंटो पार्क इत्यस्यापि निर्माणं जातम्। मिंटो पार्क का निर्माण किया गया। इन्हीं के अथक प्रयास से मिंटो पार्क का निर्माण किया गया। समग्रे च देशे शिक्षाया शिक्षाया ह्रास दशाम अवलोक्य शिच अशिक्षैव अस्माकं पारतंत्रस्य हेतुर् इति स्वमन्यत। समग्रे च देशे और समग्र देश में, संपूर्ण देश में शिक्षाया ह्रासम, शिक्षा शिक्षा का ह्रास, शिक्षा के ह्रास की दशा को देख करके अशिक्षा अशिक्षा ही वो अस्माकम, अशिक्षा ही हमारे परतंत्रता का हेतु है, कारण है, स्व अमन्यत, ऐसा वो मानते थे। अतः देशस्य उन्नतै उन्नतै क्रिय क्रियमाणैर् अन्य अन्य उद्योगैः सह शिक्षाया विकासया विकासा विकासायापि प्रयत्नो विधेय इति तस्य दृढ़ा मतिरासीत्। अतो देशस्य उन्नति, अतः देश की उन्नति के के लिए क्रियमाणैर किए गए अन्य उद्योगों के साथ शिक्षा का विकास, शिक्षाया विकासायापि, शिक्षा के विकास का भी प्रयत्न करना चाहिए, ऐसा तस् दृढ़ा मतिरासीत्, ऐसी उनकी दृढ़ बुद्धि थी। सततम चिंतन सह काशी विश्व काशी हिंदू विश्वविद्यालय से संस्थापनाया संकल्पम हृदय निदधौ। सततम चिंतन, निरंतर चिंतन करते हुए सह वो काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना का संकल्प हृदय में रखे थे। षोडशोत्तर एकोनविंशति शततमे वसंत पंचमी पर्व दिने काश्याम पुण्यसलिलायाः गंगाया गंगायास्तटे लोकोत्तरमिदं कार्यं संवृत्तम।
षोडशोत्तर एकोनविंशति शततमे, षोडशो अर्थात सोलह, एकोनविंशति उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस सौ छिया, उन्नीस सौ सोलह में बसंत पंचमी के पर्व के दिन में काशी की पुण्य सलीला, काश्याम पुण्य सलीलाया, काशी के पुण्य, काशी में पुण्य सलील वाली गंगा के तट पर लोकोत्तरम इदम अलौकिक यह कार्य किया गया। भिक्षावृत्त्या जनान श्रेष्ठिनो श्रेष्ठिनो राज्ञो महाराजान वैदेशिक शासनम अपि धनं याचित्वा विश्वविद्यालयस्य संस्थापनम। भिक्षावृत्त्या जनान श्रेष्ठिनो, भिक्षावृत्ति से जनान सामान्य सामान्य श्रेष्ठिनो श्रेष्ठ को राज्ञो महाराजान वैदेशिक शासनम अपि राजा राजा महाराजाओं और वैदेशिक शासनों से भी धनम याचित्वा धन मांग करके विश्वविद्यालय की विश्वविद्यालय से संस्थापनम, विश्वविद्यालय की संस्थापना तस्याम अपूर्वम अपूर्व मनोबलस्य विश्वविद्यालय की स्थापना तस्य तस्य अपूर्व मनोबल, उनका अपूर्व मनोबल का दृढ़ संकल्प और दृढ़ संकल्प उद्योतक है, प्रतीक है। उनके पूर्व मनोबल का और दृढ़ संकल्प का उद्योतक है। पंच क्रोशम परिमिते क्षेत्रे अभिव्याप्ते विश्वविद्यालय परिसरे निर्मितानि विविध विद्या महाविद्यालय भवनानि दृष्ट्वा कस्य वा भारतीयस्य मनो न आह्लादते, को वा वैदेशिको विस्मितो न जायते। पंचक्रोशम पांच कोस की परिधि में, परिमिते परिधि में, क्षेत्रे अभिव्याप्ते क्षेत्र में फैले हुए विश्वविद्यालय परिसर में निर्मित विविध विद्या महाविद्यालय भवन भवनों को दृष्टवा देख करके, अथवा कस्य वा भारतीय से मनो, अथवा किस किस भारतीय का मन नहीं आह्लादित होता है, कौन वा वैदेशिको विस्मितो न जाते, अथवा कौन वैदेशिक है जो विस्मित नहीं हुआ। इति यति विस्तृत भूखंडे, इतने विशाल भूखंड में कश्चिदपि विश्वविद्यालय से जगत स्थित न श्रूयते। यति इतने विस्तृत भूखंड में किसी भी विश्वविद्यालय का संसार में स्थिति है ऐसा नहीं सुना जाता है, ऐसा नहीं सुना गया।
बच्चों, आज का पाठ हम यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके आगे का गद्यांश अनुवाद हम आपको अगली कक्षा में पढ़ाएँगे। धन्यवाद बच्चों।